Hello everyone, welcome to Star IQ. Star IQ के वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज है 18 अक्टूबर और 18 अक्टूबर साल 2024 के haryana current affair इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, लास्ट सेशन में मैंने आपसे एक सवाल पूछा था कि पेरिस पैरालंपिक 2024 में हरियाणवी तीरंदाज हरविंदर सिंह ने कौन सा पदक जीता। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का सही जो आंसर रहेगा वो था गोल्ड मेडलिस्ट हैं ये और हरियाणा के कैथल जिले से संबंधित है। HSSC के htet पेपर में ऑलरेडी ऐसा सवाल आ चुका है कि हरियाणवी तीरंदाज हरविंदर सिंह ने कौन कहाँ से संबंधित है ये, तो ये कैथल जिले से संबंधित है, याद रखना आप लोग। HSSC और htet मतलब दोनों पेपरों में ऑलरेडी ऐसे सवाल आ चुके हैं। हरियाणा में गुरुवार 17 अक्टूबर को सीएम नायब सैनी के साथ कितने विधायकों ने मंत्री पद की शपथ ली है? तो लो भाई, हरियाणा के अंदर 15वीं विधानसभा का जो है ना गठन हो चुका है समझो, और विधायकों ने मंत्री पद की शपथ ली है। टोटल 13 मंत्री पद जो है ना मतलब 13 मंत्री जो है ना उन्होंने शपथ ली है। 17 अक्टूबर को दशहरा ग्राउंड सेक्टर 5 पंचकुला के अंदर भारत के प्रधानमंत्री और अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री भी इसमें शामिल थे। के साथ साथ हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय जी और जो है ना गणमान्य व्यक्ति है इसमें शामिल हुए थे। कैबिनेट में 14 चेहरों में से 13 करोड़पति है और जिसमें सीएम साहब भी खुद शामिल हैं। चुनाव के दौरान जमा इलेक्शन एफिडेविट के मुताबिक सबसे ज़्यादा 98 करोड़ की प्रॉपर्टी विपुल गोयल की है और कृष्ण कुमार बेदी इकलौते ऐसे मिनिस्टर हैं जो करोड़पति नहीं हैं। इनकी कुल संपत्ति 57 लाख की ही है। सैनी की कैबिनेट में सबसे युवा गौरव गौतम है जिनकी उम्र केवल 36 साल है। सबसे उम्र दराज श्याम सिंह राणा है जो 76 साल के हैं। कैबिनेट में महिला चेहरों के तौर पर आरती राव और श्रुति चौधरी दोनों शामिल हैं। पढ़ाई लिखाई की बात करें तो मंत्री बनने वालों में से जो है ना अरविंद शर्मा ये डॉक्टर हैं और सीएम नायब सैनी और श्रुति चौधरी ने जो है ना वो एलएलबी कर रखी है। सबके बारे में थोड़ा सा डिटेल से जानते भी हैं। नायब सिंह सैनी कहाँ से विधायक हैं? लाडवा से विधायक हैं और पेशा कारोबारी है और राजनीति दोनों ही है। 54 साल की उम्र है और एलएलबी पढ़ाई कर रखी है। संपत्ति 5 करोड़ की है। और क्यों बनाए गए सीएम, इसकी वजह यह है कि नायब सैनी ओबीसी चेहरा है। मार्च महीने में मनोहर लाल खट्टर की जगह पे सीएम बनाया, इन्हीं के ही चेहरे पे इलेक्शन लड़ा और हरियाणा में पहली बार पूर्ण बहुमत, मतलब आ, मतलब पहली बार तो नहीं कहूँगा लेकिन पहली बार जो है ना इतनी अच्छे तरीके से जो है ना वो सीटें जीत पाई है। हालांकि 2014 में भी इनके पास में बहुमत था और 2019 में तो पूर्ण बहुमत नहीं था, लेकिन फिर भी सरकार बनाई थी। लगातार तीसरी बार सरकार बनाई है और इस बार का थोड़ा वेटेज या थोड़ा परसेंटेज या कह दो कि ओवरऑल जो उम्मीदों से परे ये सरकार बना पाए तो ज़्यादा ही खुशी है यहाँ पे।
अनिल विज विधायक है अंबाला कैंट से, इकहत्तर साल आ, के जो है ना इनकी उम्र है और बीएससी पढ़ रखे हैं ये। पेशा इनका राजनीति ही है, डेढ़ करोड़ की संपत्ति है। क्यों बनाए गए? लगातार सात बार विधानसभा चुनाव जीत चुके हैं और खट्टर सरकार में गृह मंत्री रह चुके हैं। पंजाबी समुदाय से जो है ना वो ताल्लुक रखते हैं ये। 1990 में पहली बार एमएलए बने थे, दो बार निर्दलीय जीते थे अनिल विज और 1990 में अंबाला कैंट सीट से जो है ना उपचुनाव लड़ा और विधायक बन गए थे। फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में इन्हें भारतीय जनता युवा मोर्चा का प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया था ये, और इसके बाद में जो है ना दो बार निर्दलीय चुनाव लड़ा था, दोनों बार जीत हासिल की अनिल विज ने। उन्नीस सौ छियानवे और 2000 में निर्दलीय चुनाव जीते हैं। 2009 में इन्होंने अंबाला कैंट से भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ा और शानदार जीत दर्ज की। फिर 2014, फिर 19, फिर 24, लगातार बड़े बड़े जीत जो है ना इन्होंने बैक टू बैक। हालांकि इनकी भी इच्छा थी कि इस बार सीएम बनूं, मैं सबसे वरिष्ठ हूं, लेकिन खैर मंत्री पद ही मिला है। राज्यसभा से इस्तीफा देके दूसरी बार कृष्ण लाल पंवार जो है ना ये मंत्री बने हैं। साल 2014 के बाद भाजपा राज में दूसरी बार कैबिनेट मंत्री बने हैं ये। पंवार जो है वो एससी बिरादरी का एक बड़ा चेहरा है और इन्होंने राजनीति में लंबी पारी खेली है। भाजपा से भाजपा में आने से पहले ओम प्रकाश चौटाला की पार्टी इनेलो में थे ये और करनाल जिले की असंध सीट से इनेलो के <clears throat> विधायक भी रह चुके हैं। साल 2014 में भाजपा को ज्वाइन कर लिया था इन्होंने और <clears throat> उसके बाद में जो है ना ये परिवहन और जेल मंत्री भी रहे थे। 19 में ही इसराना सीट से ही कांग्रेस के बलबीर वाल्मीकि से हार गए थे। 22 में भाजपा ने इन्हें राज्यसभा भेज दिया और इस बार पार्टी ने उन्हें लगातार तीसरी बार विधानसभा चुनाव में उतारा और विधायक चुने जाने के बाद इन्होंने राज्यसभा से इस्तीफा अब दे दिया है। ये मैंने अलग से क्वेश्चन आपको पढ़ाया भी था। कृष्ण लाल पवार साढ़े पाँच पॉइंट तीन जीरो करोड़ की इनकी संपत्ति है, दसवीं तक पढ़े हैं, सतासठ साल उम्र है, बिजनेसमैन है ये और ठीक है। इसके अलावा राव नरबीर सिंह ये विधायक है बादशाहपुर से, किसान है ये पेशे से और उम्र इनकी तिरसठ साल है, पढ़ाई ग्रेजुएट है, संपत्ति पचास करोड़ है, अहिरवार बेल्ट के बड़े नेता है, इस इलाके में सबसे बड़ी जीत भी दर्ज की है। 2014 में खट्टर सरकार में कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के करीबी भी माने जाते हैं ये। महिपाल ढांडा विधायक पानीपत ग्रामीण से, पेशा इनका बिजनेसमैन है, पचास साल की उम्र है, दसवीं तक पढ़े हैं, तेरह पॉइंट पाँच करोड़ की संपत्ति है, पानीपत ग्रामीण से लगातार तीसरी बार विधायक बने हैं, जाट चेहरा है, मार्च में नायब सैनी के सीएम बनाए जाने के बाद राज्य मंत्री बने थे। भ्रष्टाचार के आरोप कोई है ही नहीं इनके पे लगे हुए और मनोहर लाल जी और सीएम नायब सैनी के करीबी भी माने जाते हैं। अरविंद शर्मा विधायक गोहाना से बने हैं ये, उम्र इनकी इकसठ साल है, पढ़ाई बीडीएस कर चुके हैं, संपत्ति इनकी सात पॉइंट दो चार करोड़ है, पेशा इनका राजनीति का है। गोहाना विधानसभा क्षेत्र से बीजेपी को पहली बार जीत दिलाई है, पार्टी के बड़े ब्राह्मण चेहरे के रूप में जाने जाते हैं और अरविंद शर्मा पहले केंद्रीय राजनीति में सक्रिय थे, इस कारण केंद्र के नेताओं में उन्हें अच्छी पेठ मानी जाती है। लोकसभा में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो है ना रह चुके हैं ये रोहतक से पिछली बार के। विपुल गोयल विधायक हैं और इनकी संपत्ति अट्ठानवे करोड़ है। बी कॉम पढ़ाई है, बावन साल की उम्र है, पेशा इनका बिजनेसमैन है, वैश्य समुदाय से आते हैं और कैबिनेट मंत्री भी रह चुके हैं पहले। पिछली बार टिकट जो है ना इनका आ, काट दिया गया था और इस बार टिकट मिला तो जीत भी हासिल की थी और केंद्रीय गृह मंत्री और अमित शाह, कृष्ण लाल पंवार गुज्जर के जो है ना काफ़ी करीबी भी माने जाते हैं ये। <clears throat> इसके अलावा श्याम सिंह राणा विधायक है रादौर से, ये एक पॉइंट दो जीरो करोड़ की संपत्ति है, ग्रेजुएट है, किसान है ये, पेशे से पढ़ाई ग्रेजुएट कर रखी है, दूसरी बार विधायक बने हैं और 2019 में टिकट कटने के बाद इंडियन नेशनल लोकदल में चले गए थे। सीएम सैनी ने भाजपा में जो है ना इनकी वापसी करवाई। रणबीर गंगवा की बात करते हैं तो ये विधायक हैं और 55 साल की उम्र है, पेशा किसान है, बारहवीं तक पढ़े हुए हैं, संपत्ति 11.60 करोड़ की है और पिछली बार ये हरियाणा में डेप्यूटी स्पीकर भी रहे थे। कुमार समुदाय से आते हैं ये और बरवाला से जीते हैं इस बार। नरवाना से विधायक बने हैं कृष्ण बेदी, सत्तावन साल की उम्र है और पोस्ट ग्रेजुएट, संपत्ति सत्तावन लाख की है इनकी और दलित समुदाय से आते हैं और मनोहर लाल के पहले कार्यक्रम में मंत्री रह चुके हैं ये ऑलरेडी। श्रुति चौधरी विधायक तोशाम से बनी है, तिरतालीस साल की उम्र है, एलएलबी की पढ़ाई कर चुकी है, पिचानवे करोड़ की संपत्ति है, राज्यसभा सांसद किरण चौधरी की बेटी है और कांग्रेस से टिकट नहीं मिला था तो अपनी मां के साथ बीजेपी में शामिल हो गई थी। इस इलाके में बंसीलाल परिवार का एक अच्छा होल्ड भी है। आरती राव ये बिजनेसमैन है, 45 साल की उम्र है, बीए की पढ़ाई कर चुकी है, छियासठ करोड़ की संपत्ति है और केंद्रीय राज्य मंत्री राव इंद्रजीत सिंह की बेटी है। अहीरवाल बेल्ट में बहुत अच्छा होल्ड है और इंद्रजीत सिंह प्रधानमंत्री जी के काफ़ी करीबी माने जाते हैं, इसीलिए इनको जो है ना मंत्रिमंडल में जगह मिल गई है। इसके अलावा जो है ना राजेश आ, आ, नागर है, विधायक है तिंगाव से ये, ठीक है, और इनकी पचपन साल की उम्र है और दस पॉइंट सात छः करोड़ की संपत्ति है। गौरव गौतम ये विधायक पलवल से है, सबसे कम उम्र के हैं और पैंतीस पॉइंट छः चार लाख जो है ना इनकी संपत्ति है, पोस्ट ग्रेजुएट हैं ये और पहली बार विधायक बने हैं। पढ़ाई के दौरान अखिल भारतीय विधायक विद्यार्थी परिषद से जो है ना लगातार जुड़े थे ये। सैनी कैबिनेट में जातीय समीकरण की बात करें तो ओबीसी पाँच है, जाट दो है, ब्राह्मण दो, एससी दो, राजपूत एक, पंजाबी एक और वैश्य एक, ये है इनका इस बार का। और मुख्यमंत्री खुद आरएसएस से जुड़े, उन्नीस सौ छियानवे में बीजेपी से सियासी सफर स्टार्ट किया, 2009 में हरियाणा की नारायणगढ़ विधानसभा से चुनाव लड़े और पर हार गए थे। 2014 में पहली बार विधायक बने थे, 2019 में कुरुक्षेत्र से पहली बार सांसद बने, 23 में हरियाणा बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए, 24 में हरियाणा के ग्यारहवें सीएम के रूप में शपथ ले ली इन्होंने। और अभी पंचकमल में इनको विधायक दल का बैट नेता चुना गया था, नायब सिंह सैनी को ही विधायक दल का नेता जो है ना चुना गया था। इनके बच्चे हैं दो, एक बेटा एक बेटी, और इनका 25 तारीख को जन्म हुआ था, 25 जनवरी 1970 को जो है इनका जन्म हुआ है। और ये कहाँ पे जन्म हुआ? अंबाला के मिर्जापुर माजरा के में ओबीसी परिवार में जो है ना इनका जन्म हुआ है।
इसके अलावा जो है ना इलेक्शन कमीशन ने हरियाणा के चुनावों का एग्जाम्पल लेके एग्जिट पोल की निंदा भी की थी अभी रिसेंटली जब महाराष्ट्र और झारखंड के चुनावों के बारे में बात हो रही थी तब कि एग्जिट पोल में कांग्रेस की बड़ी जीत की भविष्यवाणी की थी, इसमें पचास से ज़्यादा सीटें कांग्रेस की दिखाई थी, तो कहा कि ये झूठे नतीजे होते हैं, मतलब ये रुझान या इनकी निंदा या इन पर चिंता जताई थी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के चीफ इलेक्शन कमीशन इंडिया का नाम है राजीव कुमार, उन्होंने। इसके अलावा हरियाणा सरकार ऊर्जा संरक्षण के किस अधिनियम के तहत राष्ट्रीय प्रयासों के साथ जुड़ के ऊर्जा संरक्षण पर जोर दे रही है? 2001 के अधिनियम के साथ में पर्यावरण चिंताओं के आलोक में ऊर्जा दक्षता मतलब एनर्जी एफिशिएंसी को बढ़ावा देने पे हरियाणा लगातार काम कर रही है। और ये 2001 का एक्ट है, 2002 में लागू हुआ था। और हरियाणा के अंदर जैसे सरकारी बिल्डिंग है, शैक्षणिक संस्थान है, इनके ऊपर जो सोलर पैनल लगाने से रिलेटेड लगातार कार्य जो है ना चल रहा है। हरियाणा अक्षय ऊर्जा विकास एजेंसी एक Haryana renewable energy development agency HAREDA है, ये इसके ऊपर जो है ना काम करती है लगातार। और जो एनर्जी एफिशिएंसी में बेस्ट होता है उसको दो लाख रुपए तक का इनाम भी दिया जाता है इसके लिए, ठीक है। चलो सर, इतना ही था आज का सेशन। आपके लिए क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूं कि कोणार्क नृत्य उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है, बताइए इसके बारे में विस्तार से। कल फिर हाजिर होता हूं लेटेस्ट अपडेट के साथ में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। राधे राधे।